नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता जो लोग अपनी सेहत का खास खयाल रखते हैं और हमेशा तंदुरुस्त रहना चाहते हैं वो लोग कई चीजों को बड़े संभल कर खाने पर भरोसा करते हैं वो लोग ये देखते हैं कि कौन सी चीज कितनी फायदेमंद है और कितनी नुकसान दाएक अगर आप लोग भी कुछ खाने से पहले फायदा या नुकसान सोचते हैं तो हमारी ये खबर आपके लिए फायदेमंद है अपनी से स्टोरी में हम आपको वाइट और ब्राउन शुगर से होने वाले नुकसान और फायदों के बारे में बताएंगे सबसे पहले आपको ब्राउन और वाइट शुगर के बारे में बताते हैं वाइट शुगर बनानी के लिए गुड को अलग किया जाता है तो वहीं ब्राउन शुगर में गुड की मात्रा मिलाई जाती है। गुड के मिलते ही वाइट शुगर का रंग ब्राउन हो जाता है और ये ब्राउन शुगर हो जाती है। वाइट और ब्राउन शुगर के बीच स्वाद और रंग अलग होता है। तो इसके अलावा उनके स्वाद के बीच का अंतर ये है कि ब्राउन शुगर का फ्लेवर आपको कारमेल और टौफी में मिलता है। जबकि सफेज चीनी अधिक मीठी होती है जिसका प्रयोग केक और पेस्ट्रीज के लिए किया जाता है। आईए अब आपको ब्राउन और वाइट शुगर के फाइदे और नुकसान के बारे में बताते हैं। ब्राउन शुगर के फाइदे ब्राउन शुगर आपके शरीर और मस्तिश के लिए एक त्वरित उर्जा का मुख्य स्त्रोथ है। इसमें ग्लुकोज मौजूद होता है जो रक्त प्रभा में प्रवेश करने के बाद उर्जा में परिवर्तित होता है। स्पोर्ट्स पर्सन और एथलीट इंस्टेंट एनरजी को प्राप्त करने के लिए ब्राउन शुगर का इस्तिमाल करते हैं। ब्राउन शुगर बढ़ों के साथ साथ बच्चों के लिए भी बेहत फाइदिमन है। ब्राउन शुगर के सेवन से आपकी स्किन का glow भी बरकरार रहता है। ब्राउन शुगर में मौजूद गुण आपके मेटाबॉलिजम को बढ़ाने में मदद करता है। मेटाबॉलिजम रेट बढ़ने से वजन घटाने में भी मदद मिलती है। ऐसे में यदि आप खुद को फिट रखना चाहते हैं तो सफेद चीनी के बजाए ब्राउन शुगर को अपनी डाइट में शामिल करें क्योंकि ब्राउन शुगर वजन घटाने में मदद करती है लेकिन इसके सेवन की मात्रा का ध्यान रखें वाइट शुगर के फाइदे तो वहीं अगर वाइट शुगर की बात करें तो यह आपके कील, मुहासो, एक्जिमा और यहां तक की सूजन जैसी तो अच्छा की कई समस्याओं को दूर करने में सक्षम है ब्राउन शुगर की तरह वाइट चीनी भी लापकारी है जो शरीर को इंस्टेंट एनरजी देती है लो ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए वाइट चीनी के क्यूब्स बेहत फाइदिमन है जो इसे बढ़ाने में मदद करते है तो वहीं वाइट शुगर दिमाग को ठंडा करने में भी मदद करती है जब भी आप किसी तनाफ के शिकार होते हैं तो आप एक चमच शुगर या फिर एक चॉकलेट खाकर अपना मूद ठीक कर सकते है कहते हैं किसी भी खादे पदार का ज्यादा सेवन करना नुकसान दायक भी होता है और स्वास्ते संबंदी समस्याओं को जन्द दे सकता है ठीक उसी तरह ज्यादा वाइट शुगर का इस्तमाल दिल और शुगर के मरीजों के लिए खानी कारक हो सकता है चीनी के सेवन से बलड में शुगर की मातरा बढ़ जाती है और इससे मुटापे का खत्रा भी रहता है